सबसे पहले कमेंट करके मुझे ये बता दो कि आप 10th और 12th में हो तो आपने कितना अपना अपना सिलेबस पढ़ के खत्म कर दिया है, चाहे वो 10% हो, 5% हो, 3% हो, आप लिखो। देन उसके अकॉर्डिंग एक मैं प्लानिंग लेकर आऊंगा कि अगर आपका सिलेबस इतना हुआ है तो आपको क्या करना चाहिए। अब दोस्तों ये बहुत बड़ा लाइन आपको दिखाई दे रहा है कि BOARD EXAM में बहुत बड़ा बदलाव हो रहा है। एक्चुअली यहाँ पे बहुत बड़ा भी लिखना चाहिए था। बदलाव ये हो रहा है कि दोस्तों अब पूरा का पूरा इस बार का जो सिस्टम है पूरा का पूरा वो हिल गया है, सिस्टम हिल गया है। मतलब आपको तो लग रहा होगा सर क्या बदलाव हुआ है, कुछ बदलाव नहीं हुआ है। मैं दिखाता हूं आपको बहुत बड़ा बदलाव। देखो दोस्तों 10th का जो है, 10th का अगर पहले के अगर मैं कंपैरिजन करूं तो जो BOARD EXAM थे एक्चुअल बोला जाता था फर्स्ट मार्च पर, ज्यादातर पेपर 3 से ही स्टार्ट करते थे, कुछ कुछ पेपर फर्स्ट से स्टार्ट हो जाते थे। और अभी उन्होंने क्या हमें डेडलाइन दिया ट्वेंटी फर्स्ट फेब। अब बहुत सारे लोग बोलेंगे क्या बदलाव हुआ है, बस 10 ही दिन तो गया है। मैं उसका इंपैक्ट आपको बताता हूं कितना बड़ा इसके बदलाव से क्या क्या चेंजेस हो रहे हैं। 12th वाले BOARD EXAM जो है ट्वेंटी फर्स्ट फेब है, याद से पूरा का पूरा वीडियो एंड तक देखना। और ये यहाँ दिखाई दे रहा है 11th, तो ट्वेंटी फर्स्ट फेब से पहले स्टार्ट होता था, अभी कहाँ से स्टार्ट करें टेंथ इलेवेंथ फेब से, तो यहाँ पे भी 10 दिन का गैप है। दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूं अब यहाँ पे सभी चीजें चेंज हो जाएगी। ज्यादातर स्टूडेंट जो स्टूडेंट थे दोस्तों अगर आप देखोगे तो ज्यादातर हमारी जो स्टडी थी दोस्तों वो फेब मंथ में ही होती है। जब हम लास्ट में लास्ट टाइम पे हम पहुंचते हैं, अभी मेरे वीडियोस को भी अगर आप देखोगे तो बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जो अभी बहुत सीरियस मेरे वीडियोस को लेंगे, पर बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट हैं जाने दो सर का वीडियो है, सर वीडियो तो डाल रहे हैं ना, लास्ट में देख लेंगे। तो मैक्सिमम ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि जो ज्यादातर स्टडी कौन से मंथ में करते हैं दोस्तों, जैन और फेब। और जो 12th का जो प्रीलिम्स होता था दोस्तों, बहुत सारे कॉलेजेस में दो दो प्रीलिम्स होता है, तो देखो 12th वालों का दिसंबर में प्रीलिम्स चालू हो जाता था और जैन में भी एक प्रीलिम्स दे देते थे। जो 10th वाले हैं दोस्तों इनको भी दो दो प्रीलिम्स है, यहां तक कि कोई कोई स्कूल ऐसा है जो तीन तीन प्रीलिम्स लेता है। तो अगर आप इतने सारे प्रीलिम्स दे रहे हो तो ये लोग बेचारे दिसंबर मंथ से ही ये भी बिजी हो जाते थे, दिसंबर जैन, फिर लास्ट का इनके पास 15 दिन बचता था, उसी के अंदर स्टडी होता था। पर अभी वो 15 दिन भी बोर्ड ने क्या कर दिया, पीछे कर दिया। अब जो स्कूल का जो पूरा का पूरा रूटीन है वो भी चेंज हो जाएगा। अब एक्चुअल अगर हम देखें तो दोस्तों इस बार हमारा दिवाली आई थिंक मुझे ऐसा लग रहा है कि थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के आसपास है। अब थर्टी फर्स्ट अक्टूबर के आसपास है तो मतलब अपना पूरा का पूरा जो फाइनल एग्जाम होगा वो यहाँ अक्टूबर मंथ के मिड तक या तो समझ जाओ कि 25 के आसपास तक पूरा खत्म हो जाएगा। मतलब यहां तक आपको 70-80% सिलेबस दोस्तों किसी भी हालत में पढ़ के खत्म करना होगा। ये बहुत बड़ा बदलाव इस सब की वजह से हो गया। अब यहां पे अगर आपने 70-80% सिलेबस नहीं पढ़ा तो उसके बाद क्या प्रॉब्लम हो जाएगा पता है दोस्तों, नवंबर मंथ में यहाँ पे देखो दिवाली का पूरा है, दिवाली के तुरंत बाद आपको क्या आएगा दोस्तों, प्रीलिम्स। अब आपके जितने भी सिलेबस होंगे, जो आपके सिलेबस आने वाले थे थोड़ा थोड़ा कम आने वाले थे, अब सब सिलेबस ज्यादा हो जाएंगे। तो मैं इसीलिए आपको बोलना चाहता हूं कि भाई अपना एक टाइम टेबल बना लो।
अगर आप नीचे कमेंट करते हो तो बहुत ही जोरदार तरीके से बहुत अच्छा टाइम टेबल मैं आपको बना के दूंगा। बट अगर आप एक प्रॉपर टाइम टेबल जब तक नहीं बनाओगे, और देखो सबसे बेस्ट होता है कि टाइम टेबल खुद से बनाओ, बट अगर आप नीचे कमेंट करते हो तो एक टॉपर का टाइम टेबल किस तरह से होना चाहिए जरूर मैं आपको बताऊंगा, क्योंकि अभी आपको पेपर प्रैक्टिस करना है, बहुत सारा काम करना है दोस्तों। तो कम से कम आपका सिलेबस कुछ नहीं तो आपको अक्टूबर मंथ तक किसी भी हालत में पढ़ के पूरा का पूरा खत्म कर दो, फिर उसके बाद आपको पेपर सॉल्व करना है, बहुत सारी चीजें हैं। अगर आप देखोगे तो 12th का हमारा ऑलरेडी रैंकर बैच चल रहा है बहुत ही अच्छे तरीके से, प्रदीप गिरी कॉलेज एंड स्कूल ये एप्लीकेशन के ऊपर अगर आप जुड़ना चाहते हो तो जुड़ो, वहां पे बहुत ही अच्छे तरीके से एकदम मजेदार तरीके से सभी चीजें कवर हो रही है। 10th वाले टेंशन मत लो, क्रैश कोर्स आपके लिए हम लेकर आते हैं। क्रैश कोर्स लास्ट टाइम में आएगा तो उसमें मैक्सिमम चीजें हम कवर करा लेंगे। बट अभी से अगर आपको बहुत सारी चीजें ऑलरेडी, अगर आप जाके Giri Tutorials का पूरा का पूरा प्लेलिस्ट चेक करो, पूरा हमने प्लेलिस्ट अच्छे से अरेंज कर दिया, आपको जो चीजें चाहिए कॉमेंट करो, हम आपको प्रोवाइड करेंगे। तो दोस्तों बस मेरा बोलने का मतलब है कि ये जो चीजें हुई है बस ये 10 दिन दिख रहा है, पर इसकी वजह से बहुत बड़ा चेंजेस हो रहा है। बहुत बड़ा चेंजेस ये होगा कि आपके स्कूल का जो पैटर्न था, मतलब जिस हिसाब से उनको पहले जो एग्जाम्स होते थे वो, वो सभी एग्जाम्स अब पहले पहले हो जाएंगे। जो सिलेबस आपको आने वाला था वो सिलेबस अब चेंज हो गया, सिलेबस अब हो सकता है कि ज्यादा आएगा पहले के कंपैरिजन में, तो सभी चीजें अब थोड़ी बहुत चेंज हो जाएगी। हो सकता है आपके 3 प्रीलिम्स हो रहे होंगे, हो सकता है इस बार 2 ही हो, तो आपको बहुत अच्छे से सभी चीजों को बैलेंस करना है। मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में, बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद दोस्तों।